तो किसान फ़ार्मिंग लीडर में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो किसान भाइयों, मैं सत्येंद्र कुमार जी के फार्म पर अच्छे किसान हैं। मैं स्ट्रक्चर की आपको दिखा पा रहा हूँ, काफ़ी सुंदर स्ट्रक्चर बनाया उन्होंने। जो हमारे नए किसान भाई हैं, अपने कम बजट में स्ट्रक्चर बनाना चाहते हैं तो ऐसा स्ट्रक्चर बनाए। तो सर जी, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। जो हमारे किसान भाई आपको देख रहे हैं, सर इन्हें एक बार छोटा सा परिचय दीजिए अपना।
मेरा नाम सत्येंद्र कुमार है जी। गांव खतौली खतौली के पास मड़करीमपुर गांव पड़ता है जी।
जी। तो सर, जब आपने अपना पिग फार्म स्टार्ट किया था सर, कितने जानवर से स्टार्ट किया था सर?
वहाँ पे है अपना फार्म। हम पांच प्रेग्नेंट फीमेल लाए थे जी और सात बच्चे लाए थे।
जी। सात बच्चे लेकर आए थे।
जी।
तो सर, करंट में जानवरों की बात की जाए तो आपके पास सर कितने जानवर है अब?
हमारे पास छियासी जानवर है जी।
छियासी जानवर है। और सर, जो आपका स्ट्रक्चर है सर, तो स्ट्रक्चर में सर आपका कितने रुपए का खर्चा आया था टोटल?
इसमें टोटल स्ट्रक्चर में तो हमारा जी चार सवा चार लाख रुपए के आसपास लग गए।
जी जी।
बल्कि जो छप्पर है हमारा पैंसठ बाई पच्चीस का, ये चालीस हज़ार रुपये में डला भाई।
पैंसठ बाई पच्चीस का। तो इसकी पैंसठ फुट सर इसकी लंबाई है और पच्चीस फुट इसकी चौड़ाई है।
पच्चीस फुट। जी।
और सर टोटल बाड़ों की बात की जाए आपके फार्म पर टोटल कितने बाड़े हैं सर?
ये तेरह बाड़े बना रखे जी फ़िलहाल तो जी।
और तेरह बाड़े हैं सर।
हम्म,
तो बाड़े जब आपने बाड़े बनाए हुए हैं सर, जैसे मैं देख पा रहा हूँ सर, इसका केबिन साइज़ क्या है?
जी। ये सात बाई दस है जी।
सात बाई दस का इसका केबिन साइज़ है।
हाँ।
और पहला निप्पल आपने कितने इंची पे लगाया है सर?
ये पहला निप्पल नौ इंची पे है जी, दूसरा निप्पल बाईस इंची पे है जी।
जी। और रेलिंग की बात की जाए, आपने काफ़ी मजबूत रेलिंग भी लगाई हुई है। तो सर रेलिंग का क्या साइज़ रखा है सर आपने?
ये साढ़े तीन फुट है जी।
साढ़े तीन फुट की रेलिंग रखी हुई है। तो सर जैसे मैं देख पा रहा हूँ आपने जो ऊपर का आप बता रहे चालीस हज़ार रुपये का खर्चा आया था सर, तो इसकी रिपेयरिंग की बात की जाए तो सर कितने दिन बाद रिपेयरिंग होती है सर इसकी?
जी। रिपेयरिंग तो इसकी एक साल में एक बार तो हो जाती है जी।
एक साल में एक बार हो जाती है।
जी।
तो सर फीड की बात की जाए, आप अपने जानवरों को कितने टाइम फीड डालते हो सर?
हम दो टाइम फिर डालते हैं जी।
अच्छा, दो टाइम फीड डालते हो।
जी।
एक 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 टाइम सुबह, एक टाइम शाम और एक शाम।
बस सुबह डालते हैं सात बजे और शाम को सात छः बजे डाल देते हैं।
सर मैं देख पा रहा हूँ सर ये काफ़ी बड़े जानवर हो गए हैं।
भैया इनकी आज विनिंग करेंगे जी।
अच्छा वीनिंग, तो सर कितने दिन बाद आप वीनिंग करते हो अपने?
जी। विनिंग इसमें थोड़ा सा हम लेट हो गए, यानी लगभग पैंतीस दिन के आसपास विनिंग हो जाती है।
जी। अच्छा वीनिंग, तो सर एक बच्चे का मैक्सिमम वेट कितने वेट के बाद आप करते हो सर?
हम आठ किलो के बाद विनिंग कर देते हैं जी बच्चे।
आठ किलो के बाद वीनिंग कर देते हो।
जी।
जो कमज़ोर बच्चा है इसके लिए क्या करते हो सर आप?
उसके लिए उसके मादा के पास छोड़ देते हैं, अगर कोई हल्का है तो दो चार दिन के बाद मादा के पास छोड़ दो।
अच्छा, एक दो दो चार दिन माता के पास। तो सर मैं जैसे देख पा रहा हूँ आपने बराबर में मशरूम फार्मिंग भी किया है सर।
हाँ जी।
तो सर ये मशरूम सीजनल करते हो सर कैसे सर?
ये सीजनल ही है ये मशरूम का तो ही, इसके नहीं तो परमानेंट के लिए तो एसी का स्ट्रक्चर तैयार करना पड़ेगा।
अच्छा, सीजनल ही है। अच्छा अच्छा।
तो सर जैसे मैं देख पा रहा हूँ आपके जानवर काफ़ी हष्ट पुष्ट भी है और आराम फ़ीड इस टाइम सफ़ाई भी हो गई है और फ़ीड भी आराम से खा के सो रहे हैं। तो सर जैसे कोई कहता है कि भाई सौ के जी होने में सर आपके जन कितना टाइम लगता है सर सौ के जी होने में?
सौ के जी होने में जी सात से साढ़े सात महीने लगते हैं।
सात से साढ़े सात महीने में?
हाँ जब से बच्चा पैदा होता है।
जी जी। तो कि लगभग फ़ीड की बात की जाए तो सर कितने रुपए का फ़ीड खा लेता है सर वो?
जो फ़ीड हम इस्तेमाल कर रहे हैं, ये हमारे पास आठ से साढ़े आठ हज़ार रुपये के आसपास का फ़ीड लगता है।
जी। तो लग जाता है। और सर सेल की बात की जाए फैदर की कितने रुपए में सर सेल हो रहा है?
तो फ़िलहाल तो रेट यही चल रहा है जी, एक सौ चालीस से एक सौ पचास के।
एक सौ चालीस। तो लगभग एक जानवर से आपको कितने रुपए का सर फ़ायदा होता है सर?
ये है जी भैया पैंतीस सौ रुपये के आसपास का एक जानवर से निकल जाता है।
अच्छा पैंतीस सौ रुपये।
जी।
और इसमें आपको फ़ीड साढ़े आठ हज़ार रुपये का फ़ीड है और आपका मैनेजमेंट या
जी। तो मैनेजमेंट है अट्ठारह सौ का, सोलह सौ का, इस तरह का बच्चा ही हमें डिलीवरी पे पड़ता है।
जी जी। और फिर इसके बाद आपको क्या करें इसमें पानी भी है, बिजली भी है, बहुत सारी चीज़ें हैं, मेडिसिन भी है।
जी हाँ जी। उसके लिए तो हमने सोलर का इस्तेमाल किया हुआ है, वैसे लाइट का कोई वो नहीं है, अपना उसी से हमारा मोटर चलता है।
अच्छा अच्छा। तो ये सर ब्रीडर है, ये फिनिशर है,
जी। ये फिनिशर है जी, ओवर है जी, ये स्टार्टर है।
ये स्टार्टर है।
जी।
तो सर इसका रिज़ल्ट कैसा है सर?
रिज़ल्ट हमें तो अच्छा लगा जी, ड्यूज खिला लो, ये खिला लो, तैयार इतने दिन में होना है।
अच्छा अच्छा अच्छा।
थोड़ा बहुत ही फ़र्क फ़र्क पड़ता है दस पाँच दिन का, और कुछ नहीं है जी।
तो सर जैसे आपने सोलर लगाया सर ये कितने किलो वाट का सोलर है सर?
ये तो फ़िलहाल हमने दो प्लेटें लगा रखी हैं जी, तीन सौ बीस वाट की एक है।
अच्छा तीन सौ और सर कितने बैटरी लगाए हुए हैं और कितने किलो वाट का सर आपका ये वो है सर इन्वर्टर?
ये हमने ए, एक बैटरी रख रखा है इसके अंदर डेढ़ सौ एम्पियर का।
अच्छा डेढ़ सौ एम्पेयर का एक बैटरी रखा है।
हाँ जी।
तो ये इन्वर्टर कितने किलो वाट का है सर ये?
ये तो जी आठ सौ वाट बता रहे थे इसका एक किलो वाट से कुछ कम है। ये सिंगल बैटरी भी यूज़ होता है जो गामा प्लस आता है यूटीएल का।
अच्छा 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 अच्छा।
हाँ जी।
तो ये जो नॉर्मल समरसेबल से चला देता है सर?
हाँ जी जो जो पानी के पास टुल्लू पंप है इस ये आराम से चला जाता है ये।
जी। तो सर आपने इस टाइम मशरूम फ़ार्मिंग बंद की हुई है सर?
ये बंद हो गई थी जी होली के बाद।
अच्छा होली के बाद। तो तो सर्दी में करते हो सर आप?
ये सर्दी में होती है जी अक्टूबर से मार्च तक।
अक्टूबर से मार्च तक करते तो सर जैसे आपने मशरूम फ़ार्मिंग पहले की थी सर तो सर मैक्सिमम क्या रेट रहता है इसका बीज क्या रेट?
जी। जी। मशरूम मशरूम का रेट तो सीजनल तो मंदा ही हो जाता है।
हाँ जी।
मैक्सिमम रेट का जो एवरेज आता है पूरे सीज़न का, हमें हंड्रेड रुपये के आसपास का रेट मिल जाता है।
जी। जी जी। हंड्रेड रुपये का। तो लगभग जैसे आप मैं आपको देख पा रहा हूँ सर आपने ये कितने बैग बैग लगाए हुए थे सर मशरूम के?
ये हमारे पास आठ सौ बैग लगे हुए हैं जी।
आठ सौ बैग लगे हुए हैं।
तो एक सीजनल में सर आपको मशरूम से कितनी कमाई हो जाती है सर?
मशरूम अगर आदमी अच्छी तरह उगाना जानता है तो समझ लो अपना छः महीने में पैसा डबल कर लेता है।
अच्छा पैसा डबल हो जाता है।
जी।
तो अब इसे आप अगस्त में करोगे सर?
हाँ ये अक्टूबर में अपना दोबारा स्ट्रक्चर बना के अक्टूबर से स्टार्ट हो जाता है ये।
अच्छा अक्टूबर अक्टूबर से करोगे सर स्टार्ट इसे?
ये अक्टूबर में हम खाद लाएँगे, उसके पैंतीस दिन के बाद हमें मशरूम मिलनी स्टार्ट हो जाती है।
जी जी। तो बीज की बात की जाए तो सर बीज कहाँ से परचेज करते हैं सर आप?
हम तो ये एसी यूनिट जो लगी हुई हैं, वहीं से ही अपना खाद परचेज करते हैं, वही हमें इसका स्पॉन मिक्स करके देते हैं।
जी। जी। और सर सेल की बात की जाए तो आप कहाँ सेल करते हो सर ये?
सेल अपने पास जो लोकल मंडी है, मुजफ्फरनगर है, देवबंद है, खतौली है, मेरठ है, भाई यहीं पे अपना लोकल में सेल करते हैं।
जी जी। सेल कर लेते हो। सेल में तो सर कोई ऐसी दिक्कत आती नहीं?
नहीं, सेल तो नहीं है, ये तो मंडी का रेट है। मंडी में कभी इसका रेट हमें तीन सौ रुपये किलो मिल जाता है, कभी पता लगा हमें किसी सौ साठ रुपये भी हो जाता है इसका रेट।
जी, वो अप डाउन होता रहता है।
हाँ।